This program is sponsored by Oryan Pet Solutions Private Limited, Pet Saat Smart, We Are Smarter, Nirmand Concrete, The Complete Concrete Solution, Aminia, The Taste of India, Shimla Biryani, Swat Zindhika, Calcutta Leather Complex Channels Association, VK for the Environment, Prince English School लोक्षबाई तीब्रो बिरोधिता सत्यों बिल पार सबार परे बुदबार राज्जो सबार पार सोयजे नागोरी कत्तो संग्षधोनी बिल बुदबार दिर्गो आट घंटा बितरको है बिल जिनिये बिल दी सिलेट कमिटी ते पाठान दावी तले चिनमुल सह बिरोधी संग्षद्रा किन्तु भोटा भुटी ते खारीज होय जाए शेई आबेदन तकोनी निस्चित होय जाए बिलेर भाग्गो आज नागरी करतो संग्षदनी बिल बास येवी तीब्रो बिरोधीत करें अलिंडिया उलेमा बोर्ड नैशेनल प्रेसिडेन तथा नियुदिल्लीर अलिंडिया उलेमा बोर्ड सुप्रीम बोर्डेन नैशेनल एसिस्टेंट जिनारेल सेग्रेटारी शेक गोलाम रभबानी ए दिन तीनी बलेन जखुन हिंदुस्तान पाकिस्तानेर मदे बिबेध है तकोन बला है जादेर हिंदुस्ताने थाकार तारा हिंदुस्ताने थाकबे पाशाबाशी तीनी उत्तर प्रदेशे सरकार केऊ पटाक्खो करे बलेन भारो ते 300-300-300-3 तालाक मामला बिल पाश करे बंदो करा होये छे ताहले ओन्नो दिके देखा जाच्छे समगरो देश जुरे 334-34,000 धरसोनेर मामलार जोनो कुनो बिल कैनो पाश करा होच्छे ना इसमें मैं क्या कहूं क्योंकि जो बेटी जाने वाली थी उन नाओ गाओं की वो तो चले गई और सबसे बड़ा जो कामीर तारीफ हमारे योगी जी जो हमारे ओनरेबल चीफ मिनिस्टर है यूपी गवर्मेंट के यूपी स्टेट के उन्होंने उनको मौाफ़जा 25 लाग दिया है तो मैं ये एक्सपेक्ट करता हूं उन से कि ये कल को कुछ और भी रेप अगर महां होगा यूपी स्टेट में तो उनको 50 लाग भी दिया जा सकता है तो वहां मामला खतम हो जाता है लेकिन मैं इसमें एक सवाल करना चाहूंगा यूपी गवर्मेंट से और तमाम ए देखते हैं कि 33,000 से 34,000 रेप केसे इंडुस्तांग में होता है तो उसमें आपकी विल्क्यूरी पास करते हैं जब उनको वहां पे एक चीज और भी मुझे याद आता है कि बेटी पचाव बेटी पढ़ाव अभ्यान जो हमारे सेंट्रल गवर्मेंट के जो इक स्कीम है तो एक रेपिस्ट सिटी के नाम से वह बहुत जल जाना जाएगा तो मैं इसके मुबारक बात देता हूं यूपी सरकार को यूगी जी को जो उन्होंने 25 लाग रुपिया जो उन्होंने मौबज़त दिया है तो यह दो एक्सपेक्टेड चीज है क्योंकि जो लोग रेप करते ह है शहीं करें शहीं करने पी जो दिलता है वहां से उनको ये मिलता है उनको उनको एक एकृत यहूपिसट को कि वहां हो तो पचीस लाग रुप्या 5 लाग रुपया महाबज़ा again कर दिये जाए खत्व कर दिया का अ और साथ शाथ मुझे टिकेट बे मिल जाएगा एलेक्शन लड़ने के लिए कलको बेटी पड़ा बेटी बचाव बेटी पड़ा अभ्यान को माईनिया नहीं नहीं रहता है मेरे करद से पड़ेशी देशों में भी जो अल्पसं क्या करेते हैं वो सब अपने अपने नागरिक अधिकारों के साथ सन्मान पून जीवन जी पाएंगे अपने धर्म का अपनी परंपराओं का सन्मान के साथ पालन कर पाएंगे ये बील ने सभी ऐसे प्रताडिक लोगों को जो धर्म के आदार पर प्रतादना सहन करकर भारत में आये हैं ये सभी लोगों को नागरिक्ता देने का अधिकार ने कर ये बील आया है कुछ अखबारों के मैंने आर्टिकल भी पड़े हैं एक बहुत बड़ी भ्रांती फिलाई दया है कि ये बील माइनोरिटी के खिला ये बील विशेज कर मुस्लिम समुदाय के खिला मान्यवर मैं पूछना चाहता हूं जो इस देश के मुसल्मान है इसके लिए इस देश के कोई स्थिंता का सवाल ही नहीं है वो नागरिक है रहेंगे उनको कोई प्रताणिक नहीं है देखिए इस सिटिजिजिजिजिशिप एक्ट ऑफ निटी फाइज जो हमारे कॉंसिशन में उसको गरंड किया था तो उसको अमेंड किया रहा है इस एक्ट में तो अबी भी भी जब इसमें मालूम होता है कि इसमें यह है कि आप हिंदू सिख बोध फार्सी क्रिशन को आप अफगानिस्तान और पाकिस्तान और बांगलादेश से उनको आप यहां पर सिटिजिजिशिप देंगे इस अमेंडमेंड एक्ट के तहर तो इसमें आर्टिकल 14 का एक उलंगन ह हो रहा है जिसमें इक्वालिटी का उसमें जिकर किया गया है सम्विदान में और साथ साथ आर्टिकल 15 section 1 में यह बताया गया है सम्विदान में कि आपको किसी भी तरह का किसी भी तरह से यह रिलेजन के हिसाब से बाटना नहीं होगा तो इस इसमें एक आईं को उलंगन करकर उसमें अगर आप किसी तरह का संसुलन करते हैं तो वह उसको गयर कानूनिया गार सम्विदानी मना जाएगा मैंने यह भी देखा कि लोकसरवा में जब उनसे सवाल किय हैं तो उसका क्या है तो उनका जवाब होता है एसा ओलंगन बहुत हुआ है हिंडुस्तान को बढ़ी बात नहीं है यह बहुत ही शर्वमाक बात है जो एक हंग अ childya Lieutenant का ओंम निस्टर कर आ है कि एक अगर आए निपया है जो गजिशिता सरकार हो भी यह सब आएं को गईजन बिल को बिल्व रिजट करता हूँ क्योंकि बिल्ली की सपनीज सकन खार है। आपने पूता कि रवी किशन साहब ने इसको हिंदुलास्टर कहने की गोशित करने के लिए उन्होंने समर्तन दी है तो मैं रवी किशन साहब जो हमारे बहुत बड़े एक्टर रह चुके हैं और अभी वो पॉलिटिक्स जॉइन किये हैं तो शयाद मैं उनको ये रष्ट देना चाहूँगा, उनके अछल को कि जब हिंदुस्तान का कॉंश्ट्टर परियंबर बन रहा था जब हमारा हिंदुस्तान अंपाकिस्तान में डिवीजन हुआ था तो हमारे उस टेम में जो हमारे बाबा सभा मेटकर ने उनको कहा था सब को कहा था कि जिसको पाकिस्तान जाना वा पाकिस्तान जाये जिसको हिंदुस्तान में रहना वो हिंदुस्तान रहे तो बड़े ही बड़े दिल से सिर्फ हमारी बाप दादाओं ने नहीं बलके हिंदु मुस्लिम, इसाई, पार्सी, बोद, सबके बाप डादाओं ने ये फैसला किया था कि हम लोग हिंदुस्तान में रहेंगे और इसको एक सेक्टिलर स्टेट की तरह से गोशित किया गया था आपको दो कि दो कि आप में आपने हैं आप क्या हिस no SH. लिधर अनला को नहीं है अई तक करना हो सकता है ना मुचलिकि राशी रासी हो सकता है ना वॉद्म किल कि हमारे और रास्य वार्च火 सकता है क्योंकि हमारे बादाध, ने इक ख़ली है न District इसलिए कि यह बात करना बेगुनियाद बात है तो मैं आपके जहन को मैं यह रॉक्षिन लेना चाहूंगा कि आप लोगोड़े इस फैसला को उसी होत करना चाहिए था जब हिंदुर्स्तान पाकिस्तान का डिविजन हो रहा था देखें आपने ऐसा सवाल किया कि मुझे अगर होम मिनिस्टर अगर एक दिन का बनाया जाए तो मैं क्या करूंगा तो सबसे पहले में यह कहना चाहूंगा आप तमाम मीडिया हजरात के माध्यम से कि उस चेयर का जो मर्यादा जो रिस्पेक्ट उस और करने के लिए मुझे उ जिस चेयर पर यह हमारे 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 अमिद शाजी बैटे में हैं जिनको उनको यह भी तमिजने कि उसको कैसा मर्यादा रखा जाए हिंदू मुस्लिम सिख इसाई बोद सब को लेकर पहर चला जाए क्योंकि हम माइनॉर्टीज एक्ट के तहट यहां पर में क्लिरली डिफा करें तो मेरे हिसाब से जब मैं अगर मुहां पे उसके पद में बैठूंगा हो मिनसर के पद में उस चेयर में तो पहले मैं उस चेयर को साफ करना चाहूंगा उस चेयर को हटाना चाहूंगा नया चेयर में बैठना चाहूंगा उसके बाद में उसको मर्यादा को समझ के मैं प्रवादे कांप अगे बाला चांगा